हेलो एवरीवन, आज हम क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट का एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस का नेक्स्ट पार्ट करेंगे। इससे पहले हम preparation of soil, sowing, adding manure and fertilizers, irrigation, protection from weeds और हार्वेस्टिंग पार्ट कर चुके हैं। अब हमने अपनी फसल काट ली है, उसके बाद के प्रोसेस को अब हम करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Storage, भंडारण। Storage of produce is an important task. उत्पाद का भंडारण एक महत्वपूर्ण कार्य है। If the harvested grains are to be kept for longer time, they should be safe from moisture, insects, rats and micro organisms. यदि हम फसल के दानों को ज़्यादा समय तक रखना चाहते हैं तो उन्हें नमी, कीट, चूहों एवं सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखना होगा। Harvested grains have more moisture. कटी हुई फसल जो ताज़ा कटी हुई होती है उसमें नमी की मात्रा अधिक होती है। If freshly harvested grains are stored without drying, they may get spoiled or attacked by organisms, making them unfit for use or for germination. अगर हम फसल के दानों को सुखाए बिना भंडारित कर लेते हैं तो उनके खराब होने या जीवों द्वारा आक्रमण से वे अंकुरित के लिए भी अनुपयोगी हो जाते हैं। Hence, before storing them, the grains are properly dried in the sun to reduce the moisture in them. इसलिए भंडारण से पहले दानों को धूप में सुखाना बहुत ही आवश्यक होता है। This prevents the attack by insect pest, bacteria and fungi, जिसकी वजह से उनमें नमी कम हो जाती है और वो कीटों, पीड़कों, जीवाणुओं एवं कवक से सुरक्षित हो जाते हैं। I saw my mother putting some dried neem leaves in an iron drum containing wheat. अब पहेली कह रही है, मैंने अपनी माँ को अनाज में नीम की सूखी पत्तियाँ रखते हुए देखा है। I wonder why. मुझे आश्चर्य हुआ क्यों। Farmer store grains in jute bags और मेटेलिक बिन्स। किसान अपनी फसल को या तो जूट के बोरों या फिर धातु के बने बड़े-बड़े पात्रों में सुरक्षित करते हैं या भंडारित करते हैं। However, large scale storage of grains is done in silos and granaries to protect them from pests like rats and insects. लेकिन बीजों का बड़े पैमाने पे जो भंडारण किया जाता है वो साइलो और भंडार गृहों में किया जाता है, जिसमें उनको पीड़कों जैसे कि चूहे एवं कीटों से सुरक्षित रखा जा सके।
Dried neem leaves are used for storing food grains at home. घरों में नीम की सूखी पत्तियां अनाज के भंडारण में उपयोग की जाती हैं। For storing large quantities of grains in big godowns, specific chemical treatments are required to protect them from pests and microorganisms. बड़े भंडार गृहों में अनाज को पीड़कों एवं सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखने के लिए रासायनिक उपचार भी किए जाते हैं। तो ये तो था हमारा भंडारण से संबंधित जो भी पाठ हमने किया। आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। Thanks for watching.